Hello friends, welcome to Studyguru Pathshala. मैं हूं विलास और आज की क्लास काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एसे के टॉपिक को, और ये टॉपिक होगा bioterrorism, a threat to global security. ठीक है, bioterrorism काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप सभी के लिए, इसको आप जरूर तैयार करिए और इसकी कंप्लीट प्लेलिस्ट को देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप सारे मोस्ट एक्सपेक्टेड टॉपिक्स को कवर कर सकते हो। राइट, और इस सीरीज़ के अंतर्गत मैं आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर कराने वाला हूँ, तो आप इसको जरूर वॉच करिए। राइट फ्रेंड्स, और इसके साथ ही साथ आप इस डिस्क्रिप्टिव बैच को ज्वाइन कर सकते हो जो IB ACIO Tier 2 के लिए स्पेसिफिकली, और यहाँ पर आपको एसे, प्रेसी और कॉम्प्रिहेंशन तीनों की प्रैक्टिस करा दी जाती है। सिक्सटी प्लस आवर्स की यहाँ पे लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस आपको मिल जाती हैं। साथ ही साथ ट्वेंटी फोर सेवन आप कभी भी अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। डेली आपको ग्रुप में टॉपिक भी दिया जाता है जिसको आप लिखते हो और उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ कंटेंट भी दिया जाएगा ताकि आप उसको रीड करके आसानी से अपने शब्दों में लिख सको। राइट, जब आप इनरोल कर लोगे तो आपको अलग से एक व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। राइट, और आपकी कॉपी भी मैं खुद एनालाइज करूंगा ताकि आपको समझ में आए कि आप क्या गलतियां कर रहे हो, उसमें क्या इंप्रूवमेंट करना है। और जितने भी रिकॉर्डेड वीडियोस है प्रीवियस क्लासेस वो सभी आपको मिल जाएंगे ट्वेंटी फोर सेवन रिवीजन के लिए। राइट, और गर्ल्स के लिए सेपरेट ग्रुप की सुविधा भी है और टीयर टू एग्जाम होने तक जो है आपका ये प्रैक्टिस बैच कंटिन्यू चलेगा। तो इस वजह से आप इस बैच को जरूर एनरोल करिए, लिमिटेड सीट्स ही अवेलेबल है। राइट फ्रेंड्स, और आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। आपको डिस्काउंट कोड यूज़ करना है S G ten. S G ten जब आप यूज़ करोगे टेन परसेंट डिस्काउंट भी आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में दोस्तों लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप इस बैच को इनरोल कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। Let's start. Introduction से दोस्तों स्टार्ट करेंगे, कैसे इस टॉपिक को आपको लिखना है देख लेते हैं। तो शुरुआत आप कर सकते हो कि bioterrorism is a type of terrorism which involves intentional release of micro organisms such as viruses, bacteria, fungi और other toxins to cause illness और death among humans, plants and livestock and to terrorize the civilian population. ठीक है, यहाँ पर आप बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बता सकते हो, डिफाइन कर सकते हो कि bioterrorism होता क्या है। Bioterrorism एक तरह का टेररिज्म है जिसमें इंटेंशनली क्या किया जाता है, एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को रिलीज किया जाता है, चाहे वो वायरस हो, बैक्टीरिया हो, फंगी हो या अदर कोई टॉक्सिन हो। ठीक है, जिसकी वजह से इलनेस हो सक इलनेस या फिर एक तरह से डेथ जो है क्रिएट की जाती है ह्यूमंस, प्लांट या फिर लाइव स्टॉक में, और इस तरह से जो है सिविलियन पॉपुलेशन को टेरराइज किया जाता है। राइट, तो यहाँ पर आप बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में इसको डिफाइन कर सकते हो। इसके बाद देखिए, these agents are generally found in nature and are altered mutated in laboratory to be used as a weapon for mass destruction. ठीक है, यानी ये जो एजेंट्स हैं इनको ये नेचुरली पाए जाते हैं, नेचर में पाए जाते हैं और इनको अल्टर या म्यूटेटेड किया जाता है लेबोरेटरी में ताकि इनका एज अ वेपन की तरह उपयोग किया जा सके मास डिस्ट्रक्शन के लिए। राइट, तो यहाँ पर आप बता सकते हो इस बारे में।
This type of terrorism can easily be disseminated to cause widespread fear and panic beyond the actual damage. ठीक है, यानी इस तरह की जो टेररिज्म है ये इसकी वजह से क्या है, वाइड स्प्रेड इसको डिसेमिनेट किया जा सकता है, वाइड इसको फैलाया जा सकता है, जिसकी वजह से फियर और पैनिक जो है एक्चुअल डैमेज से भी ज़्यादा होता है, राइट। तो यहाँ पर आप इस तरह से इसके बारे में बता सकते हैं। It can be spread through air, water और फूड। ठीक है, अब इनकी क्वालिटी क्या है कि ये किसी भी माध्यम से जो है स्प्रेड हो जाते हैं, जैसे कि एयर है, वाटर है या फिर आपका फूड है, तीनों के माध्यम से जो है इनको आसानी से फैलाया जा सकता है, राइट। तो यहाँ पर दोस्तों इंट्रोडक्शन में इस तरह से आप बेसिक चीज़ें इसके बारे में लिख सकते हो और उनको डिफाइन कर सकते हो, राइट। तो यहाँ तक आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कैसे इसको आप एक्सप्लेन करोगे। आगे मूव करते हैं हम लोग बॉडी सेक्शन में। यहाँ पर आप लिखेंगे during World War First and Second, Japan and Germany embarked on large scale programs to develop biological weapons using fatal mustard gas. ठीक है, यानी वर्ल्ड वॉर फर्स्ट और सेकंड के दौरान जो है जर्मनी और जापान दोनों ही, दोनों ही कंट्रीज ने एक तरह से लार्ज स्केल प्रोग्राम्स डेवलप किए बायोलॉजिकल वेपन्स बनाने के लिए। ठीक है, जिसका, जिस, जिसमें बेसिकली मस्टर्ड गैस का उपयोग किया गया था, राइट। तो ये भी आप यहाँ पर बता सकते हो जो है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट और सेकंड दोनों में ही बायोलॉजिकल वेपन्स का डेवलपमेंट हुआ। इसके अला-, इसके अलावा दोस्तों Bacillus anthracis, the bacteria that causes anthrax, is one of the most likely agent to be used in biological attacks. ठीक है, आप यहाँ पर बता सकते हो बैक्टीरिया के बारे में, जो बैसिलस एंथ्रासिस बैक्टीरिया है इसकी वजह से क्या होता है, एंथ्रैक्स होता है। ठीक है, और ये जो है बहुत ही ज़्यादा यूज होता है एंड जो बायोलॉजिकल अटैक्स है उनमें, तो यहाँ पर आप इसके बारे में भी बता सकते हो, राइट। इसके बाद देखो the Centre for Disease Control and Prevention CDC ranks the biological agents and diseases that have the potential to be used as weapons into three categories. ठीक है, यहाँ पर आप बता सकते हो जो सीडीसी जो, जो है, जो बायोलॉजिकल एजेंट्स और डिजीजेस है उनको बेसिकली ती, तीन तरह, तीन कैटेगरी में जो है इसको डिफाइन किया है। ठीक है, जिनको उपयोग बायोलॉजिकल वेपन की तरह किया जा सकता है, जिनमें पहली कैटेगरी है कैटेगरी ए, जिसको बोला जाता है हाई प्रायोरिटी एजेंट्स। ये हाई प्रायोरिटी एजेंट्स होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे प्लेग, इबोला वायरस, एंथ्रैक्स, ये सभी इसके जो है एग्जाम्पल है। ठीक है, तो यहाँ पर शॉर्ट में आप डिफाइन कर सकते हो कैटेगरीज के बारे में कि कौन-कौन सी कैटेगरीज में सीडीसी ने जो है बायोलॉजिकल जो एजेंट्स है उसको कैटेगराइज किया है, राइट। सेकेंड जो कैटेगरी है कैटेगरी बी, ये है moderate priority agents having low mortality rate. ठीक है, ये मॉडरेट प्रायोरिटी एजेंट्स होते हैं जिनका मोर्टेलिटी रेट कम होता है। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे बैसिलियसिस क्यू फाइव फीवर। ठीक है, यहाँ पे एग्जाम्पल भी आप लिख सकते हो इसके, तो शॉर्ट में डिफाइन कर सकते हो, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना है। इसी तरह कैटेगरी सी में आप बता सकते हो लो प्रायोरिटी एजेंट्स होते हैं ये, ठीक है। जो कैटेगरी सी है लो प्रायोरिटी एजेंट्स होते हैं, दीज आर इमर्जिंग पैथोजेंस, ठीक है, एक तरह से ये इमर्जिंग पैथोजेंस हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हंता वायरस, नीफा वायरस, सार्स और येलो फीवर वायरस, ये सभी जो है ये आपके सी कैटेगरी में आता है, जिनको लो प्रायोरिटी एजेंट्स बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप कैटेगरीज के बारे में डिफाइन कर सकते हो कि कौन-कौन सी कैटेगरीज में बेसिकली बायोलॉजिकल वेपन जिनका उपयोग किया जा सकता है एजेंट्स का, जिन एजेंट्स का, उनको किन की कैटेगरी में डिफाइन किया जाता है, राइट। इसके अलावा आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे अपने कैटेगरीज के बारे में बताई, बता दिया, एग्जाम्पल्स भी बता दिए। आगे मूव करते हैं। For restricting the development and use of biological weapons, a convention was signed in Geneva, popularly known as Geneva Protocol 1925। ठीक है, यानी एक तरह से डेवलपमेंट के लिए और बायोलॉजिकल वेपन्स के यूज को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए कन्वेंशन एक रखी गई जिस, जिसको जेनेवा में साइन किया गया और जिसको हम जानते हैं जेनेवा प्रोटोकॉल 1925 के नाम से, ठीक है। But this convention was failed to address the production, storage, testing and transfer of these weapons. ठीक है, यानी ये जो कन्वेंशन है, जो इसका पर्पस था उसको वो सही तरीके से एड्रेस नहीं कर सका, ठीक है। मतलब प्रोडक्शन, स्टोरेज, टेस्टिंग, ट्रांसफर को लेकर के यहाँ पर जो है ये सही तरीके से जो है इसको नहीं रोक पाया, राइट। तो ये भी आपसे यार बता सकते हो। इसके बाद क्या होता है, ये आप बताओगे कि after seeing the upcoming crisis, Biological Weapon Convention BWC came into force on 26 March 1975। ठीक है, पहले क्या हुआ, पहले यहाँ पर जिनेवा प्रोटोकॉल 1925 था जिसका ये एक्चुअल में काम था इस चीज़ को एड्रेस करना, लेकिन ये एड्रेस नहीं कर पाया। तो उसके बाद क्या हुआ, जो अपकमिंग क्राइसिस को देखते हुए बायोलॉजिकल वेपन कन्वेंशन रखा गया, जो कि 26 मार्च 1975 को 1975 में जो है के फोर्स में आया, राइट, लागू किया गया। At present it has 183 member states, ठीक है, यानी इसके एक सौ तिरासी मेंबर स्टेट्स हैं करंट में, और India is also member state of this convention. India भी जो है इसका एक पार्ट है, इसका एक हिस्सा है, राइट। तो यहाँ पर आप बता सकते हो इस तरह से इसके बारे में, BWC के बारे में, राइट। BWC is formed to restrict the development, production, acquisition, transfer, stockpiling and use of biological weapons. ठीक है, इसको, इसका बेसिकली गठन क्यों किया गया, इसको फॉर्म क्यों किया गया, इसका फॉर्म करने का मकसद यही था कि ताकि जो बायोलॉजिकल वेपन है उनका डेवलपमेंट रोका जा सके, प्रोडक्शन, एक्विजिशन, ट्रांसफर, स्टॉकपाइलिंग और इन सभी को और यूज जो है बायोलॉजिकल वेपन्स का उसको ख़त्म किया जा सके, रोका जा सके, राइट। तो यहाँ पर आप इस तरह से इसके बारे में बता सकते हो, बेस्ट तरीके से लिख सकते हो।
इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। It was a first multilateral disarmament treaty which bans the entire categories of weapons of mass destruction. ठीक है, यहाँ पे आप बता सकते हो कि फर्स्ट मल्टीलेटरल डिसआर्ममेंट ट्रीटी है जो कि जितने भी तरह की कैटेगरी है जिनका वेपन की तरह यूज किया जा सकता है उन सभी को ये क्या करता है, रिस्ट्रिक्ट करता है, बैन करता है, ठीक है, for mass destruction, right. The UN Secretary General said he sees an increasing risk of bioterrorism attack aimed at creating a pandemic similar to that of coronavirus. ठीक है, यहाँ पर आप यही बता सकते हो यूएन सेक्रेटरी जनरल जो है उन्होंने भी रिसेंटली बोला हुआ है कि जो increasing risk of bioterrorism attacks है वो उसका एम क्या है, एक तरह की पेंडेमिक क्रिएट करना, जैसे कि कोरोना वायरस द्वारा की गई है, राइट। तो यहाँ पर इस तरह से इसका रिस्क काफ़ी ज़्यादा बढ़ सक जाता है और यहाँ पर आप इसके बारे में इस तरह से एक्सप्लेन कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों मूव करते हैं हम लोग फाइनली कंक्लूजन की ओर। यहाँ पर आप इंडिया के रिस्पेक्ट में बता सकते हो कि in India natural disaster response force NDRF is specialized force constituted under the Ministry of Home Affairs to deal with chemical, biological, radiological and nuclear attacks. ठीक है, इंडिया में इन सभी केमिकल, बायोलॉजिकल, रेडियोलॉजिकल और न्यूक्लियर अटैक से बचने के लिए क्या है, जो फोर्स है उसको हम बोलते हैं एनडीआरएफ। ठीक है, नेशनल डिफेंस रिस्पॉन्स फोर्स, ठीक है, जिसको मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंतर्गत डेवलप किया गया, गठन किया गया है। Since bioterrorism attacks are unpredictable, early detection, containment, treatment and communication are crucial steps for appropriate response against it. ठीक है, यानी कि bioterrorism अटैक्स होते हैं ये अनप्रिडिक्टेबल होते हैं, ठीक है, इसको पहले से प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता। इस वजह से early detection, containment, treatment, communication, ये सभी जो स्टेप्स हैं ये क्रूशियल स्टेप्स हैं ताकि इसके रिस्पॉन्स में जो है काम किया जा सके, इसके रिस्पॉन्स में जो है इसके रिगार्डिंग जो है अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स किया जा सके, राइट। लास्टली फाइनली आप यहाँ पे लिख सकते हो cooperation with friendly nations and the robust surveillance system have to maintain and construction of clinical lab should be done to fight against these issues in India. ठीक है, यानी हमें अपने फ्रेंडली नेशंस के साथ कॉरपोरेशन बढ़ाना चाहिए, साथ ही साथ रोबस्ट सर्वेलेंस सिस्टम को भी मेंटेन करना चाहिए ताकि इस तरह की अगर कोई भी एक्टिविटी होती है, अगर bioterrorism से रिलेटेड किसी भी तरह का हमें अंदाज अंदाज़ा लगता है तो हम उसको पहले से ही रोक लें। ठीक है, और एक तरह से क्लिनिकल लैब्स भी होने चाहिए ताकि हम इसके अगेंस्ट जो है और बेटर तरीके से काम कर सकें और इसके रिस्पॉन्स में और जल्द ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो है उसको भी कवर कर सकें, राइट। तो इस तरह से यहाँ पर दोस्तों आप इसको लिख सकते हो बेस्ट तरीके से और एक्सप्लेन कर सकते हो और आई होप आप लोग समझ पाए होंगे इस टॉपिक को आपको कैसे लिखना है। एग्जाम में अगर ये टॉपिक आपसे पूछा जाता है तो आप किस तरह से इसको लिखोगे।
राइट फ्रेंड्स, इसके साथ ही साथ फ्रेंड्स आप इस बुक को ले सकते हो जो आपकी एस्से और प्रेसी राइटिंग दोनों के लिए आपको मिल जाएगी। एस्से के 100 प्लस टॉपिक्स यहाँ पे इस बुक में आपको मिल जाएंगे, जो कि आपको विद इन वर्ड लिमिट मिलेंगे। अराउंड 400 वर्ड्स में आपको सारे के टॉपिक्स कवर कराए गए हैं। साथ ही साथ प्रीसी के 60 प्लस प्रैक्टिस सेट्स मिल जाएंगे आपको, जिनको आपको जरूर तैयार करना है और आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। राइट, तो लेटेस्ट टॉपिक पे आप लेटेस्ट पैटर्न पर सारे टॉपिक आपको मिलेंगे और लोएस्ट कॉस्ट में आपको ये बुक मिल जाएगी। एडिशनल आपको 30% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो लिंक तो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाके आप डिस्काउंटेड रेट्स पे इन बुक्स को ले सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर तरीके से कर सकते हो। राइट फ्रेंड्स, तो आई होप आप लोग को समझ आ गया होगा ये टॉपिक कैसे एक्सप्लेन करना है। इसके साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, यहाँ पे आपको सारी इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स और क्लासेस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप जो है टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक करिएगा, इस वीडियो को शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों में और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को अगर आप में से कोई नया है तो। राइट फ्रेंड्स, तो अभी के लिए इतना ही। नेक्स्ट मिलते हैं अगली क्लास में। Thanks for watching.